गोल्डी भाई मेरा बहुत प्यारा भाई है चाहे वो चला गया वो हमेशा रहेगा क्योंकि रिष्टे ऐसे रातो रात बनाए नहीं जाते और रिष्टे रातो रात तोड़े नहीं जाते किस ने विश्वाश्यात किया कॉंग्रेस पार्टी ने किया ना ये वो कॉंग्रेस पार्टी है जो गोल्डी भाई को जमीन से उठा कर एक आम नौकरी करने वाले के जो हमारे अंकल है वो नौकरी करते थे छोटी नौकरी और यूनिवस्टी से उठाकर उनको MLA लड़ाया फिर दोस्ट दुबारा लड़ाया फिर पार्लिमेंट लड़ाया कितने लोग हैं पंजाब के अंदर जो टिकेट ढूंड रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि वो रातो रात भाग जाते हैं पढ़ने वाले यूनिवस्टी से लड़के को उठाकर सीधा बना दिया गया फिर इससे बड़ी बात है जिसका राजनिती में कोई ABC ना उसको सीधी टिकेट MLA की कॉंग्रेस पार्टी ने दिया आज बगवंत मान जी की कुरसी के साथ बैठने का मौका ये कॉंग्रेस पार्टी ने दिया नहीं तो किसी ने पूछना नहीं था लाखों लोग गुम रहे हैं वो ये कहें कि यार मैं जिन्दगी की नहीं शुरुआत करने दा रहा हूं आम आदमी पार्टी के साथ मेरे मन को लगा कि अब मेरे लिए कॉंग्रेस में नहीं बात बनेगी मैं इदर ऑपर्चुनिटी मिली ये तो लोगों को अच्छी लगेगी बात ये वो ही गोल्टी है जो रोजबंग मान जी को लड़ते थे वो ही गोल्टी है जो आम आदमी पार्टी की बात करते थे ये वो ही गोल्टी है जो सुक्पाल को खेरा साब को सवागत करती हुए जोर जोर से नारे लगाएंगे कि अब क्या हो गया टिकड नहीं मिली हमें बुलाया जया सुक्पाल खेरा को अपने घर बनाज़ा गया मैं अपने खिलाक से इधर उधर नहीं जाऊंगा मैं खेरा की मदद करूँगा कॉनग्रेस पार्टी जिन्दा बाद है मेरे नारे लगाए पर मैं कुछ नहीं कहना चाहता बहुत अच्छा विक्ति था गोल्डी वो यार ऐसे ही करते हैं जब किसी ने जाना होते है बोल भी बिगड़ जाते हैं दो बाते हैं कहेंगे कांगरस के सीने लेडिस के बोल बिगड़ गे हैं बाकी मैं उनकी पॉल खोलूंगा बाकी यह है यह बस इतनी कहानी अब बगवानतमान जी कहेंगी यार गोल्डी कुछ तो बोल सुक्पाल खेरा आ गया है मर जाएंगे और एक भी बंदा गोल्डी के साथ ने गया अगर सुक्पाल खेरा गोल्डी के जाने के बाब यूद भी एक लाख वोटों से जीट गया तो हाँ आप ने तो सारे बाहर से ले आए आप पहले कांग्रेस से गमीदवार लेके गए रिंकू को फिर रिंकू बीजेपी में चला गया फिर आप अकाली डल से ले आए आपने फतेगड जीपी को ले आए कांग्रेस से ले आए जिसको गाली देते थे आप फिर चब्बेवाल को कांग्रेस से ले आए आज फिर गोल्डी को कॉंग्रेस में ले आए आपके पास अपना माल क्या है और लध्याना में जो पप्पु भाई दिया है क्या पप्पी भाई हाँ पप्पी भाई क्यूं दिया है ये सब जानते हैं जो पप्पी भाई दिया है ये पप्पी भाई ये मैं कहा रहा हूँ य कौन मेरा बड़ा बड़ा बाई है रवनीच सिंग बिट्टू मेरे विचार खुमत बेद हैं वो रहेंगे जो उन्होंने गुना कर लिया ये गुना है ये गुना है गुना है दोखा देना गुना है आप किसी इसको गाली दे लो लड़ परो चलेगा लेकिन धोखा देना पुना किया है लेकिन बिट्टू जी और पपी भाई क्यों है यह पता है